तो दोस्तों Redmi Note 13 series में इस बार 18 जीबी का रैम देखने को मिलेगा और ये एम आई I T पर लिस्ट भी हो चुका है। और यार इस बार इस सीरीज का स्पेक्स काफ़ी ज़बरदस्त मिलने वाला है। स्पेक्स के बारे में जानने के बाद आप भी कहोगे
रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे।
तो सिस्टम फाड़ने के लिए फ़ोन के बारे में जानना जरूरी है। वैसे फ़ोन जो है चार वेरिएंट में लॉन्च हो रहा है और इस वीडियो में हम सिर्फ दो ही वेरिएंट के बारे में बात करेंगे, Redmi Note 13 5G और Redmi Note 13 Pro 5G, क्योंकि इन दोनों फ़ोन के बारे में ही न्यूज़ आया है। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो जो प्रो वेरिएंट है उसमें 6.67 इंच का 1.2 के ओलेड कर्व डिस्प्ले होगा, 120 रिफ्रेश रेट का, और जी हाँ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलने वाला है। और सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा पंच होल में देखने को मिलेगा। रियर कैमरा के बारे में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर दोस्तों ट्रिपल रियर कैमरा मिलने वाला है। 200 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी लेंस होगा, साथ में एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और एक 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस मिलने वाला है। तो यहाँ पर 2 मेगापिक्सल आप लोगों का पीछा छोड़ने वाला नहीं है। पता नहीं यार ये 2 मेगापिक्सल अभी भी कंपनी क्यों दे रहे हैं, दो ही कैमरा दो लेकिन अच्छा दो, ये क्या दे रहे हो भाई। शायद कंपनी वाले पागल हो चुके हैं। जो भी है, इससे आप फोर के थर्टी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। और आप अगर अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिए। बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में, तो इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर ही छुपा है। इसमें दोस्तों मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7200 का चिपसेट दिख जाएगा, जो कि 2.8 गीगाहर्ट्ज़ पर रन करेगा। और उसी के साथ इसमें आठ जी बी का रैम, बारह जी बी का रैम, सिक्सटीन जी बी का रैम और अठारह जी बी का रैम देखने को मिलेगा। यानी कि आपको चार वेरिएंट में फ़ोन देखने को मिलेगा। स्टोरेज भी कुछ ऐसा ही है, एक सौ अट्ठाईस जी बी, दो सौ छप्पन जी बी, पाँच सौ बारह जी बी और वन टी बी तक इसमें स्टोरेज देखने को मिलेगा। बैटरी के बारे में अगर बात किया जाए तो प्रो वेरिएंट में चार हज़ार आठ सौ अस्सी एम एच का बैटरी देखने को मिलेगा। अब कितना वाट का फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा ये तो कंफर्म नहीं है, क्योंकि इसके बारे में कुछ पता नहीं चला है और न्यूज़ भी नहीं आया है। ये तो मैं आपको बता दिया प्रो वेरिएंट के बारे में। अगर थर्टीन फाइव जी का स्पेक्स देखते हो तो इसका भी स्पेक्स एकदम सिमिलर है, बस इसमें आपको चेंज देखने को मिलेगा प्रोसेसर। जी हाँ, इसमें कुछ और टाइप का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। अब प्रोसेसर कौन सा टाइप का होगा, यानी कि कौन सा प्रोसेसर होगा, इसके बारे में तो पता नहीं चला है। इसमें दूसरा चेंज जो देखने को मिलेगा आपको बैटरी। जी हाँ, इसमें पाँच हज़ार बीस एम एच का बैटरी मिलेगा, तो इसमें थोड़ा सा बैटरी ज़्यादा मिलता है। और तीसरा जो है रैम और स्टोरेज, इसमें चेंज देखने को मिलेगा। बाकी फ़ोन देखने में कैसा होगा, फ़ोन का डिजाइन कैसा होगा, ये तो पता नहीं चला है क्योंकि कुछ आया नहीं है, बस स्पेक्स के बारे में ही न्यूज़ आया है, तो उतना ही मैं आपको बताया। अब प्राइस कितना हो सकता है ये भी कंफर्म नहीं है, शायद थर्टी फाइव के ऊपर ही होगा भाई। बाकी देखते हैं फ़ोन कब लॉन्च हो रहा है। इस फोन के बारे में जैसे कोई और अपडेट आएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले अपडेट कर दूंगा। सो अपडेट रहने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और क्या आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया? प्लीज़ यार एक लाइक ठोक दो, मतलब दो लाइक, दो लाइक मत करो, एक लाइक ही कर दो। फिर से मिलूंगा और एक वीडियो में, तब तक आप लोग सिस्टम फाड़ते रहो। पता नहीं यार ये आंख में क्या पड़ गया, आप एक लाइक जरूर कर देना। काफ़ी ज़बरदस्त मिलने वाला है, बताऊंगा आपको मैं धीरे धीरे।